Hello kids, welcome to all. जैसा कि हम दो वर्णों वाले शब्द सीख चुके हैं, आज मैं आपको तीन व चार वर्णों से बनने वाले शब्दों को पढ़ना व लिखना सिखाऊंगी। तो चलिए पहले तीन वर्णों वाले शब्द यानी तीन अक्षरों वाले शब्दों की ओर। तीन अक्षर वाले शब्द ऐसे शब्द होते हैं जिनमें हम किन्हीं तीन अक्षरों को मिलाकर अर्थपूर्ण शब्द बनाते हैं, यानी ऐसे शब्द जिनका कुछ अर्थ हो। Let's start. ब ट न बटन, म ट र मटर, न य न नयन, न ह र नहर, क ल श कलश, म ह ल महल। तो बच्चों, अब हम कुछ ऐसे ही और शब्द सीखेंगे। क ल म कलम, च म क चमक, स फ ल सफल, प ह ल पहल, ज ग त जगत, ग र म गरम। अब हम शुरू करते हैं चार वर्णों वाले शब्द। ब र ग द बरगद, ये चार वर्णों से मिलकर बना है। ब र ग द बरगद, उ प ब न उपवन, अ ज ग र अजगर, स र क स सर्कस, श ल ज म शलजम, प न घ ट पनघट। तो बच्चों, अब हम कुछ ऐसे ही चार वर्णों वाले शब्द और सीखेंगे। च म च म चमचम, श र ब त शरबत, क स र त कसरत, ट म ट म टमटम, ब च प न बचपन, थ र म स थर्मस। तो बच्चों, आज आपने तीन व चार वर्णों से बनने वाले शब्दों को लिखना व पढ़ना सीखा। इन शब्दों को आप अपनी कॉपी में लिखेंगे और पढ़ना भी सीखेंगे। Bye bye.